दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों, आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो news में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों, उज्ज्वला, आयुष्मान भारत, स्वच्छ भारत जैसी योजनाओं से नरेंद्र मोदी ने लिखी महाविजय की स्क्रिप्ट। जी हां दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों, देश भर में मोदी सरकार की योजनाओं की सफलता की वजह से ही एनडीए 350 से ज्यादा सीटें जीतने में कामयाब हुई है। नरेंद्र मोदी ने अपने पहले कार्यकाल में उज्ज्वला योजना, आयुष्मान भारत, स्वच्छ भारत मिशन, प्रधानमंत्री आवास योजना पर उन्होंने विशेष ध्यान केंद्रित किया है। आपको बता दें कि उज्ज्वला योजना के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार ने पहले कार्यकाल में उज्ज्वला योजना सबसे ज्यादा चर्चित रही है। नरेंद्र मोदी सरकार ने इस योजना का लाभ सभी गरीबों को फ्री में गैस कनेक्शन बांटे। मोदी सरकार का दावा है कि अब इस योजना के तहत सात करोड़ गरीब परिवारों को फायदा मिल चुका है। जी हां दोस्तों, बात करते हैं आयुष्मान भारत में, तो नरेंद्र मोदी ने पिछले साल आयुष्मान भारत योजना को लॉन्च किया था। इस योजना के तहत गरीब परिवारों को स्वास्थ्य बीमा का लाभ देने का वादा किया गया था। मोदी सरकार ने दावा किया था कि इस योजना में अब तक 10 लाख गरीबों को फायदा हो चुका है। इस योजना के तहत करीबन 50 करोड़ भारतीयों को हार्ट और कैंसर जैसी बीमारियों से जूझने के लिए अब उन्हें 5 लाख रुपए का बीमा मिल रहा है। जी हां दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों, स्वच्छ भारत मिशन के तहत पहली बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश भर में स्वच्छता को लेकर के जागरूकता लाने की मुहिम शुरू की थी। नरेंद्र मोदी ने कहा है कि स्वच्छ भारत मिशन की योजना शुरू की है और खुद आगे आकर के उन्हें अपनाने की पहल की है। नरेंद्र मोदी की पहल ही असर था। देश भर में पिछले पांच साल में करीबन 9 करोड़ नए शौचालय बनाए गए। जी हां दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण होता है डिजिटलीकरण। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने अपने पहले कार्यकाल में डिजिटलीकरण को भी बढ़ावा देने की कोशिश की है। खास करके नोटबंदी के बाद लेन देन को बढ़ावा देने के लिए मोदी ने डिजिटली तकनीक को बढ़ावा दिया है। इसके साथ ही मोदी ने सब्सिडी को भी डिजिटल तरीके से ट्रांसफर करवाना शुरू कर दिया है। मोदी सरकार ने कार्यकाल में सरकारी योजनाओं से जुड़ी सब्सिडी सीधे लोगों के खाते में जा रही है। जी हां दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है भारत के किसानों के लिए। जी हां दोस्तों, किसान पेंशन योजना के तहत चुनाव के पहले ठीक पहले नरेंद्र मोदी सरकार ने किसानों को पेंशन देने का ऐलान किया। नरेंद्र मोदी सरकार ने इस योजना के तहत दो एकड़ से कम किसानों को छह हजार रुपए सालाना पेंशन देने की घोषणा की गई थी। जी हां दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है सड़क और बिजली। जी हां दोस्तों, नरेंद्र मोदी सरकार ने सबसे पहले अपने कार्यकाल में सड़क और बिजली दोनों क्षेत्रों में काफी तेजी से काम करने के नरेंद्र मोदी सरकार ने दावा किया था। इससे पहले कार्यकाल में हर दिन 27 किलोमीटर सड़क का निर्माण हुआ। आपको बता दें कि जबकि यूपीए के कार्यकाल में हर दिन 12 किलोमीटर सड़क का ही निर्माण हो पाया है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत शहरों में रहने वाले गरीबों को घर मुहैया कराने के लिए मोदी सरकार इस योजना पर खास ध्यान दिया है।
मोदी सरकार ने कहा है कि 2022 तक सभी घरों को मुहैया करा दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सभी लोगों को घर मुहैया करा दिया जाएगा। इस योजना के तहत होम लोन पर सब्सिडी का फायदा भी दिया जा रहा है। हालांकि इस योजना का लाभ लेने के लिए परिवार की सालाना आय लगभग दो लाख साठ हजार होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, आईएसआईएस के आतंकवादियों की श्रीलंका से भारत आने की रिपोर्ट मिली है। केरल के तट पर हाई अलर्ट कर दिया गया है। जी हां दोस्तों, आईएसआईएस के कथित 15 आतंकवादियों को नौकाओं पर सवार होकर के कथित रूप से श्रीलंका से लक्षद्वीप के लिए रवाना होने की खुफिया रिपोर्ट के बाद केरल तट पर हाई अलर्ट कर दिया गया है। पुलिस विभाग के उच्च अधिकारी ने बताया है कि तटीय पुलिस थानों और तटीय जिला प्रमुख को सतर्क कर दिया गया है। आपको बता दें कि पीटीआई के अनुसार इस तरीके के अलर्ट आम है, लेकिन इस बार हमारे पास संख्याओं को लेकर के खास सूचना है। ऐसे में किसी भी संदिग्ध नौका के दिखे तो उसकी स्थिति में तटीय थानों और जिला प्रमुख को सतर्क करने के लिए कह दिया गया है। आपको बता दें कि तटीय पुलिस ने कहा है कि 23 मई से ही यह अलर्ट जारी है। इसी दिन आपको बता दें कि श्रीलंका में सूचना मिली थी कि तटीय विभाग के सूत्रों से पीटीआई की इसकी पुष्टि करते हुए कहा है कि श्रीलंका के हमले की घटना के बाद से हम लोग सतर्क हैं। हमने मछली पकड़ने की नौकाओं और समुद्र में जाने वाले लोगों को किसी भी संदिग्ध गतिविधियों से लेकर के सतर्क रहने के लिए कह दिया है। श्रीलंका में हुए सिलसिलेवार बम धमाके के बाद केरल हाई अलर्ट है। आपको बता दें कि एएनआई की जांच के खिलाफ में एक सबूत मिला है कि आतंकवादियों के राज्य में हमले होने की साजिश वो रच सकते हैं। खुफिया एजेंसी ने मान लिया है कि यह भी काफी संख्या में केरलवासी आईएसआईएस के साथ हैं। हाल ही में इराक और सीरिया में आईएसआईएस का सफाया किया जा चुका है, लेकिन श्रीलंका में 21 अप्रैल को 8 सिलसिलेवार बम धमाकों में हुए भीषण आतंकवादी हमले में 250 से अधिक लोगों की मौत हो गई है। इस्लामिक स्टेट ने इस घटना की जिम्मेदारी ली थी।
हाँ दोस्तों,
अगली बड़ी खबर है, 1 जून से आधार कार्ड वालों के लिए नया नियम लागू होगा। जी हाँ दोस्तों, आधार कार्ड आजकल के समय में बहुत ही महत्वपूर्ण दस्तावेज बनता जा रहा है। जैसे जैसे हम वोटर आईडी कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस को जरूरत चीजें समझते हैं, वैसे ही आधार कार्ड को उतना ही अहमियत देते हैं, क्योंकि आजकल के समय में आधार कार्ड को लेकर के काफी पड़ताल किया जा रहा है और काफी नया नियम आ गया है, जिसके बारे में भारतीय नागरिकों को जानना बहुत ही जरूरी हो गया है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि 1 जून 2019 से देश भर में लागू होने जा रहा है, तो आप भी अगर भारतीय नागरिक हैं तो यह खबर आपके लिए जानना बहुत ही जरूरी होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको जानकर के यह बहुत ही खुशी होगी कि 1 जून 2019 से भारत के हर नागरिक को जिसके पास आधार कार्ड है उसको वर्चुअल आईडी दी जाएगी। दरअसल आपको अपने पास आधार कार्ड किसी भी के साथ शेयर नहीं करना होगा, आधार कार्ड का नंबर शेयर नहीं करना होगा।
यानी
तो आप इस 16 अंक के वर्चुअल आईडी को दे सकते हैं, जिससे आपका आधार कार्ड कोई दूसरा आदमी हैक नहीं कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, मेघालय हाईकोर्ट ने विवादित हिंदू राष्ट्र निर्माण को निरस्त कर दिया है, कह दिया बड़ी बात। जी हाँ दोस्तों, मेघालय हाईकोर्ट ने अपने पूर्व न्यायाधीश एस आर सेन के उस विवादित निर्णय को दरकिनार कर दिया है, जिसमें कहा गया था कि विभाजन के बाद भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित कर दिया जाना चाहिए था।
मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद याकूब मीर की अध्यक्षता वाली पीठ ने पाया है कि आदेश कानूनी रूप से त्रुटिपूर्ण और असंवैधानिक सिद्धांतों के अनुरूप नहीं है। पिछले साल दिसंबर में न्यायाधीश सेन की एक एकल पीठ के फैसले में माना गया था कि यदि धर्म के आधार पर भारत का विभाजन हुआ तो इसे हिंदू राष्ट्र घोषित कर दिया जाना चाहिए। आपको बता दें कि मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद याकूब मीर की पीठ ने कह दिया है कि अप्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से संविधान की प्रस्तावना को ठेस पहुंचाने वाले किसी भी संस्था को बरकरार किया जा सकता है। इसमें कहा गया है कि एकल पीठ के निर्देश में देश की धर्मनिरपेक्षता भावना और भारतीय संविधान के प्रावधानों को ठोस पहुंचाई जा सकती है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, कोर्ट ने ट्रंप की दीवार निर्माण योजना रोकी, कहा आपातकालीन फंड का नहीं किया जा सकता है उपयोग। जी हाँ दोस्तों, मैक्सिको से लगती अमेरिकी सीमा पर दीवार बनाने की राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की अहम योजना पर देश की संसदीय अदालत ने रोक लगा दी है। उत्तर अमेरिकी प्रांत में कैलिफोर्निया के संघीय जज हेमुन एच गिलियर यूरियर ने ट्रंप द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा के तहत दक्षिणी सीमा पर अरबों डॉलर खर्च कर दीवार बनाने की योजना पर अस्थायी रूप से रोक लगा दिया है। दीवार बनाने का काम कुछ समय के लिए टाल दिया गया है। कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि दीवार बनाने के लिए आपातकालीन फंडिंग का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। आपको बता दें कि फरवरी में अरबों डॉलर की फंडिंग जरूरतों को देखते हुए राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई थी और दक्षिणी सीमा पर शनिवार से ही दीवार बनाने का काम शुरू किया जा रहा था। इसी बीच काम शुरू होने के कुछ घंटे पहले ही दीवार बनाने को लेकर के कोर्ट ने यह फैसला सामने दे दिया है। इस फैसले में ट्रंप को बहुत बड़ा झटका लगा है। ट्रंप ने उसकी घोषणा के तहत नई दीवार की आंशिक निर्माण के लिए उस धन के आवंटन का निर्देश दे दिया जिसके तहत नास विरोधी अभियान चलाया जा रहा था। जज गिलियर ने आदेश में कहा है कि अमेरिकी संसद यानी कांग्रेस द्वारा धन आवंटित करने के अनुरोध को खारिज करने के बावजूद ट्रंप प्रशासन ने कांग्रेस के बिना ही धन जुटाने का रास्ता निकाल, जो शक्ति पृथक के लिए मूल सिद्धांतों के अनुरूप नहीं है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, सीडब्ल्यूसी मीटिंग में rahul गांधी का सीनियर नेताओं पर फूटा गुस्सा, बोले गहलोत, कमलनाथ, चिदम्बरम ने पार्टी से ज्यादा बेटे को दी तरजीह। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 में मिली करारी हार के बाद कांग्रेस नेतृत्व अपनी गलतियों की समीक्षा करने के लिए शनिवार को इकट्ठा हुए थे। कांग्रेस वर्किंग कमेटी में rahul गांधी इसकी अध्यक्षता कर रहे थे और अपने इस्तीफे की पेशकश की, लेकिन डब्ल्यूसी सदस्यों ने उन्हें ऐसा करने से रोक दिया। एक अंग्रेजी अखबार में छपी रिपोर्ट के मुताबिक नतीजों को लेकर के नाराज rahul गांधी ने कुछ सीनियर कांग्रेसी नेताओं को आड़े हाथ ले लिया। rahul गांधी ने आरोप लगा दिया कि इन नेताओं ने अपने चुनाव में अपने बेटे को पार्टी से ज्यादा तरजीह दी है। rahul गांधी के मुताबिक इन नेताओं ने अपने बेटे को टिकट देने के सारा जोर दे दिया है। rahul गांधी ने ऐसी बात कही जब इनके पहले ज्योतिरादित्य सिंधिया के मजबूत स्थानीय नेता के रूप में खड़े हुए थे। आपको बता दें कि टाइम्स ऑफ इंडिया में छपी खबर के मुताबिक rahul गांधी इस बात का भी जिक्र किया कि जिन राज्यों में कांग्रेस की सरकार थी वहां भी पार्टी के बेहद खराब प्रदर्शन हुए। उन्होंने कहा कि राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत और मध्य प्रदेश के सीएम कमलनाथ ने अपने बेटे को टिकट देने के लिए दबाव बनाया, जबकि वह अपने पक्ष में नहीं थे। rahul गांधी ने इसी संदर्भ में सीनियर कांग्रेसी नेता पी चिदम्बरम का भी नाम ले लिया। rahul गांधी ने यह भी कह दिया कि उन्होंने बीजेपी ओर से नरेंद्र मोदी के खिलाफ जो मुद्दे उठाए थे पार्टी के नेता उनकी जनता के पास लेकर जाने में असफल रहे। सूत्रों के मुताबिक मोदी ने खासतौर पर रफाल डील मामले और चौकीदार चोर है के नारे का जिक्र किया। आपको बता दें कि rahul गांधी ने कहना चाहते हैं कि हार के लिए जिम्मेदार तय की जाए, इसीलिए वह अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे रहे हैं। उन्होंने ऐसा ऐलान कर दिया कि सीनियर पार्टी नेताओं ने इसका विरोध किया। सीनियर नेताओं का तर्क था कि rahul गांधी ने इसे आगे बढ़कर कांग्रेस की अगुवाई इस हार से दिल छोटा करने की जरूरत नहीं है।
और इस।
खबरों के मुताबिक कांग्रेस महासचिव priyanka गांधी की राय थी कि अगर rahul इस्तीफा दे देते हैं तो बीजेपी की चाल सफल हो जाएगी। वहीं पी चिदम्बरम ने आशंका जताई है कि rahul के इस्तीफे के आहत बहुत सारे कार्यकर्ता आत्महत्या जैसा कदम उठा सकते हैं।